ओम नमो भगवते वासुदेवाय। पिंडदान आदि श्राद्ध कर्म पुत्र द्वारा ही क्यों किया जाए, आज की वीडियो में चर्चा का विषय यही है। तो चलिए जानते हैं। आचार्य वशिष्ठ ने पुत्रवान व्यक्ति की महिमा के संबंध में कहा है, अपुत्रिण इत्यभिशापः, वशिष्ठ स्मृति। अर्थात पुत्रहीनता एक प्रकार का अभिशाप है। और आगे भी बताया है कि पुत्रेण लोकान जयति पौत्रेणान अंत्यमश्नुते अथ पुत्रस्य पौत्रेण वृद्धनस्याप्नोति विष्टपम, वशिष्ठ स्मृति। अर्थात पिता पुत्र होने से लोगों को जीत लेता है। पिता जो है पुत्र होने से लोगों को जीत लेता है, पौत्र होने पर आनंत्य को प्राप्त होता है और प्रपौत्र होने से वह सूर्यलोक को प्राप्त कर लेता है। मनु महाराज का वचन है कि पुन्नामनो नरक नरकात अस्मात् त्रायते पितरम सुतः तस्मात् पुत्र इति प्रोक्तः स्वयमेव स्वयंभुवा, मनुस्मृति। अर्थात पुम नामक नरक से त्राण करने वाला यानी रक्षा करने वाला, पुम नामक नरक से बचाने वाला पुत्र कहा जाता है। ब्रह्मा जी ने लड़के को पुत्र कहा है, इसलिए आस्तिक जन नरक से रक्षा की दृष्टि से पुत्र की इच्छा करते हैं। यही कारण है कि पिंडदान, श्राद्ध आदि कर्म करने का प्रथम अधिकार पुत्र को प्रदान किया गया है। शास्त्रों में यह भी कहा गया है कि पुत्र वाले धर्मात्माओं की कभी दुर्गति नहीं होती। पुत्र का मुख दे पुत्र का मुख देख लेने से पिता पितृ ऋण से मुक्त हो जाता है। पुत्र द्वारा प्राप्त श्राद्ध से मनुष्य स्वर्ग में जाता है। पूत का अर्थ है पूरा करना, अत्र का अर्थ है न किए से भी पिता की रक्षा करना। पिता अपने पुत्र द्वारा इस लोक में स्थित रहता है। धर्मराज यमराज के मतानुसार जिसके अनेक पुत्र हों तो श्राद्ध आदि पितृकर्म तथा वैदिक अग्निहोत्र आदि कर्म ज्येष्ठ पुत्र के करने से ही सफल होता है। भाइयों को अलग अलग पिंडदान और श्राद्ध कर्म नहीं करना चाहिए। भ्रातरश्च पृथक कुर्यु विभक्ताः कदाचन। अर्थात श्राद्ध के अधिकार के संबंध में शास्त्रों में लिखा है कि पिता का श्राद्ध पुत्र को ही करना चाहिए। पुत्र न हो तो स्त्री श्राद्ध करे। पत्नी के अभाव में सहोदर भाई या उसके भी अभाव में जमाता आदि भी श्राद्ध के अधिकारी हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। प्रेम से बोलिए विष्णु भगवान की जय।